नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Himanshu Bhatt. अचार तो हम सभी बचपन से खाते आ रहे हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं अचार को आयुर्वेद की औषधि माना जाता है जो बहुत सी बीमारियों में फायदेमंद भी है। लेकिन बड़े अफसोस की बात है, जिस अचार को हम बचपन से खाते आ रहे हैं उसी अचार के हमें Health Benefits नहीं पता है और ना ही ज्यादातर लोगों को आज के समय में यह पता है कि अचार को सही तरीके से कैसे डाला जाता है और खाने का सही तरीका क्या है। तो ये सभी आज हम जानेंगे आयुर्वेदिक Dr. Deepak Kumar जी से कि अचार किस तरह से सही पद्धति से डाला जाए, कौन सा अचार किस बीमारी में फायदेमंद है और अचार से आप कैसे इलनेस से वेलनेस की तरफ बढ़ सकते हैं। सर आपको मेरा प्रणाम।
प्रणाम भगवान।
सर अचार हम सभी बचपन से खा रहे हैं और आजकल तो लोग बड़ी मुश्किल से लोगों को घर पर बना हुआ अचार मिल पाता है और हमने तो बचपन से आज तक घर पे बना अचार ही खाया है। लेकिन market में जो अचार मिलता है उसमें कलर का इस्तेमाल होता है, जिससे फायदे कम बीमारियां ज्यादा हो रही हैं। तो अगर कोई इंसान इस video को देखकर घर पर सही पद्धति से अचार बनाना चाहे ताकि side effects ना हो, तो आप बताइए सही तरीका क्या है अचार डालने का?
हिमांशु जी, अचार एक ऐसा शब्द है जिसको सुनने के बाद कोई आदमी ऐसा होगा जिसके मुंह में पानी ना आता हो।
जैसे video बनाते बनाते हमारे आ रहा है।
जी। और अचार हिंदुस्तान ही नहीं पूरे संसार में भरपूर मात्रा में खाया जाता है।
हम्म।
और अचार बनाने की विधि हर देश में अलग-अलग है।
हम्म।
अब जैसे आप रशिया जाओ, वहाँ पर नमक के अंदर इसको प्रिजर्व करके बनाते हैं, जिससे उसका सारा पानी सोख लें।
जी।
हमारे यहाँ का जो अचार है वो बिल्कुल निर्दोष है और निर्दोष होने के साथ-साथ कई बीमारियों में हमको फायदा भी देता है। यदि घर का बना हुआ अचार है, आपको किसी कीमत पर कोई नुकसान नहीं होगा। अक्सर आपने देखा होगा बहुत से लोग अचार खाते हैं, गला खराब हो जाता है, गला बैठ जाता है, खांसी हो जाती है।
हम्म।
उसका सबसे बड़ा कारण है केमिकल युक्त बाजार का अचार यूज करना।
हम्म।
सबसे पहले हमको ये कोशिश करनी चाहिए कि हमारा जो अचार हो घर का शुद्ध बना हुआ हो।
हम्म।
हमको जिस चीज का अचार बनाना हो, चाहे वो आम का हो, नींबू का हो, शलगम का हो, गोभी का हो, गाजर का हो, बांस का हो, करौंदे का हो, हमको सबसे पहले उसको लेकर के एक किलो ले लें, उसको छोटे-छोटे टुकड़े काट करके उसको सुखा लें।
हम्म।
एक किलो लेने के बाद हमको 100 ग्राम सरसों का तेल, शुद्ध तेल, अच्छी कंपनी का हो, कच्ची घानी का जी, कच्ची घानी का हो, और 100 ग्राम तेल के साथ 50 ग्राम सिरका और नमक सेंधा हो 20 ग्राम, लाल मिर्च 10 ग्राम, हल्दी 5 ग्राम, धनिया 5 ग्राम, जीरा 2 ग्राम और बहुत ही अच्छी कंपनी का हींग होना चाहिए 1 ग्राम।
बिल्कुल मतलब कच्ची घानी का। अच्छे हींग से मतलब क्या है सर? क्योंकि हींग तो हींग होता है, ये अच्छा हींग क्या होता है?
हींग वैसे तीन जगह का बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, ईरान का,
हम्म।
अफगानिस्तान का और तीसरा तजाकिस्तान का या उज्बेकिस्तान का।
हम्म।
और जितना हींग के अंदर अरारोट, उड़द की दाल की पिट्ठी, मिर्ची का तेल और एसेंस मिलता चला जाएगा, उतना ही ये सस्ता होता चला जाएगा, इसके गुण उतने ही कम हो जाएंगे।
हम्म।
हींग अच्छा आज के समय में मार्केट में तीस हजार रुपए के लगभग है।
हम्म।
तो हमको रेट ना देखते हुए चीज लेनी चाहिए। ज्यादा सस्ता हींग लेंगे तो ज्यादा पड़ेगा, महंगा और अच्छा हींग लेंगे तो उतना ही कम हमारे यूज में आएगा।
हम्म। मतलब आज के समय में ज्यादातर लोग जिस हींग का घर में इस्तेमाल कर रहे हैं वो मिलावटी है।
जी, अधिकतर आप खुद देखो कि मार्केट में रेट जो है, अगर अच्छा हींग है तो सस्ता कैसे कोई बेच देगा।
हम्म। हम्म।
तो हींग हमको अच्छा एक ग्राम लेना चाहिए। इन सबको कूट करके अलग-अलग कूट लें और उसको रख लें।
हम्म।
सरसों का तेल फ्राई पैन में ले लें, उसको गरम करें। गरम करने के बाद उसमें जीरा, हल्दी, नमक इत्यादि मिला लें और मिला करके जो हमने जिस चीज़ का अचार बनाना है, वो जो हमने सुखाया है उसमें अच्छी तरह मिक्स कर लें।
हम्म।
और मिक्स करने के बाद कांच के मर्तबान में रख के उसको धूप दिखा दें। तीन दिन तक धूप दिखाने के बाद हमारा जो अचार है ये तैयार होने की ओर चल पड़ा।
हम्म।
इसको लगभग 20-25 दिन के लिए हम इसको मर्तबान में बंद रखेंगे तो एक महीने के बाद आपका अचार पूर्ण रूप से खाने योग्य हो गया। आम का, नींबू का खास तौर से, गाजर वगैरह का तो तीन चार दिन में ही तैयार हो जाता है।
हम्म।
तो गाजर, शलगम, गोभी इत्यादि तीन चार दिन बाद आप इसको सेवन करें और आम इत्यादि का एक महीने के बाद आपको स्वाद आने लगेगा।
हाँ, क्योंकि आम और नींबू गलने में वक्त लेते हैं।
गलने में वक्त लेते हैं। तो उसके बाद ये हमारा अचार बिल्कुल शुद्ध और हमारे खाने योग्य हो जाता है। इसको हम खाएं तो हमको लाभ बहुत मिलते हैं। सबसे पहला लाभ ये है, आपने पुराने लोगों को देखा होगा, खासतौर से मज-, मजदूर तबका रोटी, प्याज और अचार के साथ ही सेवन करता था और हमेशा हष्ट-पुष्ट रहता था, कभी कमजोर नहीं होता था।
हम्म। जी।
तो इसके अंदर इतने विटामिन्स हो गए, प्रोटीन्स हो गए, कार्बोहाइड्रेट्स भी थोड़ा हो गया, तो हमारे शरीर के लिए सबसे पहला लाभ ये देता है क्योंकि इसमें खटास होती है और विटामिन सी भरपूर होने के कारण सबसे पहले ये हमारी एनर्जी देता है और इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है।
हम्म। हम्म।
दूसरा, कभी आप खाना भोजन कर रहे हो तो भोजन करते हुए आपको दाल या सब्जी स्वाद ना लगे तो अक्सर लोग अचार के साथ उसको सेवन करते हैं, तो हमारा मूड भी अच्छा बनता है, हमारा स्वाद भी उससे अच्छा बनने लगता है।
हाँ। हम्म।
तीसरा, ये बहुत अच्छा पाचक है। हमारे शरीर में जब हम इसको खाते हैं तो हमारी पाचन क्रिया तीव्र हो जाती है, तेज हो जाती है, जिसके कारण हमारा पाचन जो हमने खाया हो बहुत अच्छी तरह होने लगता है।
हम्म।
तो हमारा पाचन बहुत अच्छा होगा और हमारा साथ ही साथ इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी और हमारे को खाने में स्वाद बढ़ेगा।
जी सर, पाचन अच्छा होगा तो फिर तो ये अचार भूख बढ़ाने में भी फायदेमंद है।
भूख बढ़ाने में भी बहुत फायदेमंद है। भूख के लिए तो लोग अक्सर इसको खाते ही हैं, तो भूख भी इससे लाभ मिलता है।
हाँ।
तीसरा, इसके अंदर बायोएक्टिव प्रोटीन भरपूर मात्रा में है।
हम्म।
इसके सेवन से हमारी जो एजिंग फैक्टर है उसमें भी असर पड़ता है।
अच्छा, एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज है इसमें।
जी, और साथ ही साथ हमारे डायबिटीज लेवल को भी ये मेंटेन रखता है।
मतलब जिन लोगों का हाई ब्लड शुगर रहता है।
हाँ, फाइटोएस्ट्रोजन होने के कारण ये हमारी जो टाइप टू डायबिटीज खास तौर से उसमें ये लाभ देता है।
हम्म।
बहुत से लोग आज के समय में कोलेस्ट्रॉल से पीड़ित हैं, जिनका कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो लैक्टोबैसिलस होने के कारण ये हमारे कोलेस्ट्रॉल को मेंटेन रखता है।
हम्म। सर, इसमें कोलेस्ट्रॉल से जुड़ी हुई एक बात पूछना चाहूंगा। अचार में तो हमने तेल डाला है और जब कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है तो डॉक्टर कहते हैं नहीं तेल वाली चीजें बंद कर दो, लेकिन तो कैसे तेल होने के बावजूद भी अचार कोलेस्ट्रॉल में फायदेमंद है?
हिमांशु जी, ये प्रूफ हो चुका, सरसों का तेल कच्ची घानी का हो या गाय का घी हो, ये कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ाते।
हम्म।
जो वनस्पति घी जो market में आ रहे हैं, जो आर्टिफिशियल हमारे घी केमिकल्स वाले आ रहे हैं, तेल केमिकल वाले आ रहे हैं, ये हमारे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाते हैं। कभी भी सरसों का तेल और कोलेस्ट्रॉल, पहले कभी मैं एटी सेवन से अपने क्लिनिक में बैठ रहा हूँ, कोलेस्ट्रॉल की शिकायत पहले नहीं होती थी, लेकिन आज लगभग लगभग हर आदमी इस बीमारी से पीड़ित है।
हम्म। जबकि पहले के लोग तो तेल और ज्यादा खाते थे।
ज़्यादा खाते थे और बहुत ज़्यादा सुबह के टाइम तो दूध जलेबी खाते थे, जलेबी रबड़ी खाते थे, जबकि जलेबी तली भी है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा चाशनी भी है, उनका कभी कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता था, हार्ट की कोई समस्या नहीं होती थी।
हम्म। हम्म।
अब हमारा फिजिकल वर्क कम हो गया, खाना पीना दूषित हो गया, उसके कारण ये दिक्कतें हमको तेजी से क्लिक कर रही हैं।
हम्म।
साथ ही साथ इसमें किसी आदमी को आपने देखा होगा मसल्स में बहुत ज़्यादा क्रैम्प्स आते हैं, तो जिस व्यक्ति को मसल्स में क्रैम्प्स आते हो, एक दिन अचार खा के देखे तो उसको बहुत अच्छा लाभ मिलने लगता है।
हाँ।
जिन लोगों का ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर ना हो, उनको भी ये अचार खाने में बहुत लाभ देता है।
हम्म। हम्म।
पोटाशियम इसमें होने के कारण ये हमारा हाई बीपी हो उसको भी थोड़ा सा मेंटेन रखता है, लेकिन सीमित मात्रा में।
सीमित।
यदि कोई आदमी बहुत ज़्यादा मात्रा में इसको अचार को खाए तो जिनका बीपी नॉर्मल भी है तो थोड़ा गर्मी पैदा करके बीपी बढ़ाता है, तो इसको सीमित मात्रा में हमको सेवन करना चाहिए, बहुत ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन सही नहीं है।
हम्म। जी।
जिन लोगों को इसकी दिक्कत नहीं है ब्लड प्रेशर की, वह ले सकते हैं, लेकिन जिनका बहुत ज़्यादा बीपी हाई है उनको थोड़ा कम सीमित मात्रा में लेना चाहिए। एक आज के समय में हम सभी के शरीर में सेल्स बनते हैं, मरते हैं, बनते हैं, मरते हैं, और कई बार बनने कम हो जाए, मरने बनने ज़्यादा हो जाए, मरने कम हो जाए, तभी हम बीमारी बनती है अनवांटेड ग्रोथ की, कैंसर।
हम्म।
तो कैंसर की ग्रोथ को भी ये अचार थोड़ा सा बैलेंस करता है।
मतलब एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज है।
कैंसर, हाँ, एंटी कैंसरस प्रॉपर्टी इसमें है, बहुत अच्छी है। तो जिन लोगों को इस चीज़ की आशंका रहे तो थोड़ा अचार उनको नियमित रूप से सेवन करें तो आशंका उनकी कम होने लगती है।
हम्म। हम्म।
साथ ही साथ आपने देखा होगा विटामिन सी इसके अंदर भरपूर होने के कारण चेहरे पर कई बार बहुत झाइयाँ आ जाती हैं, तो सीमित मात्रा में यदि हम अचार का सेवन करें तो स्किन में ग्लो आता है, झाइयाँ दूर होती हैं और हेयर्स की समस्या, किसी के बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हों उसको भी इस बीमारी में बहुत लाभ मिलता है।
हम्म।
और बांस का अचार, मैं आपको एक छोटी सी बात कहूंगा, बांस बहुत तेजी से बढ़ता है।
हम्म।
जिन बच्चों की ग्रोथ कम हो, जिन बच्चों के अंदर ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स का डेवलपमेंट ना हो रहा हो, बनना कम हो रहा हो, ऐसे बच्चे यदि बांस का अचार का सेवन करें तो उनको बहुत अच्छा लाभ मिलता है, उनकी ग्रोथ बहुत तेजी से बढ़ने लगती है।
हम्म। अच्छा, मतलब बांस का अचार भी डलता है।
जी, बांस का भी डलता है और बड़ा स्वाद होता है। एक बार आप इसको सेवन करके देखो, आप उसके दीवाने ना हो जाओ तो मुझे कहना। करौंदे का भी बनता है, मिर्च का भी अचार बनता है।
हाँ।
और साउथ में या गुजरात में आप जाएंगे तो आपको हरी मिर्च का अचार बहुत मिलेगा।
हरी मिर्च का अचार।
और हरी मिर्च को मैं एक छोटी सी बात आपको एक कहूँगा कि यदि आप हरी मिर्च को बीच में से काटें, उसकी शक्ल बिल्कुल लंबर स्पाइन जैसी होती है।
हम्म।
पहले लोग मिर्च, अचार और प्याज यही सिर्फ खाते थे और रोटी खाते थे, सर पे गठरी रखते थे बहुत भारी भारी, उनको कभी ना सर्वाइकल होता था ना सियाटिका होता था।
हम्म।
तो मिर्ची खाने से हमारी लंबर स्पाइन स्ट्रांग होती है और सियाटिका सर्वाइकल की दिक्कत हो उसमें भी उनको बहुत लाभ मिलने लगता है।
जी।
साथ ही साथ जिन लोगों को ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर ना हो, हार्ट की समस्या उनके अंदर समा रही हो, बन रही हो, ऐसे लोगों को भी अचार का सेवन जरूर करना चाहिए। ब्लड प्रॉपर सर्कुलेट होता है, कोलेस्ट्रॉल मेंटेन रहता है और हार्ट उन इस अचार के सेवन से स्वस्थ रहता है।
सर, ये तो आपने अचार के बहुत ऐसे अनसुने फायदे बताए जो हमने आज तक सुने नहीं, क्योंकि हम तो जब भी अचार खाने बैठते हैं तो हर कोई ये कहता है कि अचार नुकसान देता है आज के समय में। लेकिन सर, आपने बहुत सारे अचार के फायदे तो बता दिए, मैं जानना चाहूंगा lehsun ka achar भी डलता है, lehsun ka achar किस तरह से फायदेमंद है?
जी।
क्योंकि देखिए सर्दी का वक्त आ रहा है और सर्दियों में लहसुन को सेहत के लिए बहुत अच्छा बताया जाता है, तो कितना फायदेमंद है lehsun ka achar?
हिमांशु जी, हमारे देश में थोड़ी सी एक ये भ्रम है कि लहसुन तामसिक भोजन है।
हम्म।
लहसुन के फायदे बहुत हैं, नुकसान सिर्फ एक है कि वो मुंह से बास मारता है, शरीर से उसकी बास आने लगती है।
हम्म।
कोलेस्ट्रॉल ये बहुत अच्छा मेंटेन करता है, हार्ट के लिए ये बहुत ज़्यादा अच्छा है।
हम्म।
जिन लोगों का ब्लड प्रेशर बहुत हाई रहता हो, वह लहसुन का नियमित रूप से सेवन करें तो उनको बहुत लाभ मिलता है।
हम्म।
और मैं अपनी चिकित्सा पद्धति में जिन लोगों को सियाटिका और सर्वाइकल की दिक्कत हो, अक्सर कहता हूं कि आप एक से दो फली, तीन फली प्रातःकाल खाली पेट पानी के साथ लहसुन को निगल लो, निश्चित रूप से, क्योंकि ये वात शामक है और सर्वाइकल और सियाटिका में इसका बहुत अच्छा लाभ मिलता है।
हम्म।
तो जो लोग लहसुन का अचार भी खाएंगे तो वात का शमन होगा, उनके शरीर में दर्द नहीं आएगा।
और वैसे भी सर कहा जाता है कि जो आंवला और लहसुन है, इसे किसी भी रूप में या किसी भी फॉर्म में खाया जाए, चाहे आप पाउडर खाओ, कच्चा चबा के खाओ, अचार बना के खाओ, सब्जी बना के खाओ, ये इसके फायदे उतने ही रहते हैं जितना इसके कच्चे फॉर्म में रहते हैं।
लाभ जी।
लहसुन को कई बार बहुत ज़्यादा लोग तल लेते हैं, तब उसके गुण थोड़े कम हो जाते हैं।
हाँ। कम हो जाते हैं।
जितना कम से कम तला होगा उतने लाभ इसको हमको मिलेंगे।
तो सर आप अ, अचार के नुकसान भी बता दीजिए आप क्यों किन लोगों को अचार खाने से बचना चाहिए और क्या नुकसान हो सकता है?
जिन लोगों को एलर्जी की दिक्कत हो ऐसे लोगों को बचना चाहिए।
हम्म।
जिन लोगों को खाज खुजली की बहुत ज़्यादा दिक्कत हो ऐसे लोगों को बचना चाहिए। तीसरा, ये किसी किसी का बीपी बहुत तेजी से शूटअप करता है क्योंकि इसमें नमक प्रचुर मात्रा में, जिनका बीपी हाई हो ऐसे लोगों को इस अचार से बचना चाहिए।
हम्म। और लो बीपी वाले तो खा सकते हैं।
बिल्कुल खा सकते हैं। आपने देखा होगा बहुत से लोगों को बहुत ज़्यादा थायराइड की दिक्कत हो या फेरेंजाइटिस लैरेंजाइटिस की दिक्कत हो, गला अक्सर खराब रहता हो, ऐसे लोगों को भी अचार से बचना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और जिन लोगों को बहुत ज़्यादा एसिडिटी रहती हो, गर्ड की दिक्कत हो, एसिड रिफ्लेक्ट होता हो, ऐसे लोगों को भी अचार से बचना चाहिए।
हम्म। और सर अचार ऐसा भी है क्या कि आम का अचार हमने डाला है तो उसको सिर्फ गर्मियों में खाएं? क्या सी ऋतुचर्या या सीजन के हिसाब से भी अचार का सेवन करना चाहिए?
अचार आप इसको 12 महीने सेवन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
जी।
सर्दियों में अक्सर लोग इसलिए इस्तेमाल करते हैं खिचड़ी। सर्दियों में लोग खिचड़ी बहुत खाते हैं। खिचड़ी की तासीर भी गर्म है, अचार की तासीर भी गर्म, अचार की तासीर भी गर्म है और ये शरीर में गर्मी पैदा करता है।
हम्म। हम्म।
तो मैंने एक बार आपके साथ घी की वीडियो करी थी, उसमें एक बात कही थी, हमारा जो राष्ट्रीय भोग है उसका नाम है खिचड़ी, और खिचड़ी के बस चार यार, दही पापड़ घी अचार।
हाँ जी। खिचड़ी। घी अचार।
तो इसका यदि मिल जाए तो आप देखेंगे कि खिचड़ी तो हमारे यहाँ सर्दियों में जो है लोग इसके स्टॉल भी लगाते हैं और त्योहारों पे इसको बांटते भी हैं।
हम्म।
तो खिचड़ी तो हमारा राष्ट्रीय भोग है, इसको खाने में कोई दिक्कत नहीं, और अचार मिल जाए तो स्वाद इसका बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और ऐसा कोई आदमी होगा जो खिचड़ी का परिचित ना हो, चाहे उसने बीमारी में खाई हो, चाहे वो स्वस्थ पूर्वक खाई हो, क्योंकि खिचड़ी हमारी पेट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है और अचार मिलने के बाद इसकी पाचन क्रिया की जो शक्ति है वो बहुत बढ़ जाती है।
हम्म। बढ़ जाती है। तो सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अचार के इतने औषधीय गुण हमें बताए, ताकि हम अचार का सेवन करके भी उसके स्वास्थ्य लाभ लेकर बीमारियों को दूर भगा सके। तो उम्मीद करता हूं अचार के बारे में इस वीडियो को सुनने के बाद आपने बहुत कुछ अचार के बारे में नया जाना होगा, जो आज तक अचार को खाने के बावजूद भी आपको नहीं पता होगा कि ये अचार भी आपके स्वास्थ्य का, आपके शरीर का कल्प कर सकता है। लेकिन एक बात का ध्यान रखें, जिस अचार को आप market से खरीद कर केमिकल वाला और कलर वाला अचार खाते हैं वो आपके शरीर को नुकसान दे सकता है। तो कोशिश करें market से खरीद रहे हैं तो बिल्कुल प्योर अचार खरीदें। बहुत सी कंपनीज बनाती है बिना मिलावट वाला अचार, नहीं तो आप घर पर भी बना सकते हैं, जैसा वैद्य जी ने बताया है, बहुत आसान है बनाना।
ताकि आप जो चीज़ घर पर बनाएँगे, भले आपको उसे बनाने में थोड़ा वक्त लगे, लेकिन वो आपके स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद ही होगा। वैसे तो हमने जैसे आज अचार के बारे में बताया है, इसी तरह से हमारी कोशिश रहती है अलग-अलग वीडियोस में आपको आयुर्वेद की जानकारी दें, घरेलू नुस्खे बताएँ और आयुर्वेद से बीमारियों का ट्रीटमेंट बताया जाए कि कैसे आप इलनेस से वेलनेस की तरफ बढ़ सकते हैं। इसी तरह से अगर आपकी भी कोई बीमारी है, कोई हेल्थ इश्यू है और आप चाहते हैं उस बीमारी का आयुर्वेदिक उपचार, औषधियों के बारे में जानना, जड़ी बूटियों के बारे में जानना, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा सर के माध्यम से या अलग-अलग डॉक्टर्स के माध्यम से आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन दी जाए ताकि आप अपने शरीर को स्वस्थ रख सकें। और अगर आप चाहते हैं सर से कंसल्ट करना तो सर की कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में आपको मिल जाएगी, जहाँ से आप सर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद, धन्यवाद सर।
प्रणाम भगवान।